सो, सबको नमस्कार, गुड इवनिंग। <clears throat> मैं मोहम्मद SAAD khan, जैसा कि आप सब जानते हैं, सर ने इंट्रो करा दिया है। तो आज मेरा रिजल्ट आया फर्स्ट ईयर का। आज से करीब एक साल पहले मैं KMC में गया था, मणिपाल में। तब मैं काफ़ी ज़्यादा मतलब बच्चा सा था, इमेच्योर था काफ़ी ज़्यादा, और एक साल ने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हैं मेरे अंदर। और जो आज रिजल्ट आया है वो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ऐसा रिजल्ट भी आएगा। आज मेरी डिस्टिंक्शन आई है। डिस्टिंक्शन मतलब फर्स्ट क्लास से जो ऊपर होता है उसको डिस्टिंक्शन बोलते हैं। तो आज रिजल्ट आ गया और first year finally officially first year complete हो गया। सब कुछ समेट समेट के फर्स्ट ईयर जितना भी था कंप्लीट हो गया। तो अब हमने फर्स्ट ईयर के अंदर तीन सब्जेक्ट पढ़े थे, फिजियो, एनाटॉमी और बायोकेम, जो कि कोर सब्जेक्ट नहीं होते, जिनको कहा जाता है कि नॉन क्लिनिकल सब्जेक्ट होते हैं। इनका कोई काम आगे ज्यादा आने वाला नहीं है, लेकिन इनके बिना आगे कुछ समझ आने वाला नहीं है। आगे जो सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि फार्मा, पैथो और आपका फार्मा, पैथो और माइक्रोबायोलॉजी, मैंने चार्ज पे लगाया तो था, फार्मा, पैथो और माइक्रोबायोलॉजी। फार्मा के अंदर हम पढ़ते हैं दवाइयों के नाम। ये चीज आपको वेटनरी के अंदर भी मिलती है देखने को, दवाइयों के नाम, कौन सी दवा कब देनी है। दूसरा सब्जेक्ट होता है आपका पैथो। अगर फिजियो से चीज हट जाती है, फिजियो मतलब होता है आपका नॉर्मल बॉडी फंक्शन, जो आपकी बॉडी नॉर्मली काम करती है उसको फिजियोलॉजी बोलते हैं बॉडी की। आप सांस ले रहे हैं नॉर्मली, वो हो गई आपकी फिजियोलॉजी हो गई बॉडी की। और अगर वो आपको कुछ दिक्कत आती है सांस लेने में, आपकी फिजियोलॉजी डिस्टर्ब होती है बॉडी की, उसको कहा जाता है पैथोलॉजी। और तीसरा सब्जेक्ट होता है आपको माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रो का मतलब छोटा और बायोलॉजी मतलब होता है जिंदगी। छोटे छोटे जीवों की हम जिंदगी पढ़ते हैं, जिन्हें बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, जो कि आप वेटनरी में भी पढ़ते हैं। प्रोटोजोअन डिसीज होते हैं, कुछ कुछ आपकी वायरल बीमारियां होती हैं, कुछ आपकी बैक्टीरियल बीमारियां होती हैं, ये सब आप माइक्रोबायो के अंदर पढ़ते हैं। तो ये तीन सब्जेक्ट्स होते हैं जो सेकेंड ईयर के अंदर पढ़े जाते हैं और ये क्लिनिकल सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। तो यही सब है अभी मेरे को जितना पता है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के बारे में। तो फर्स्ट ईयर जितना भी होता है वो आपका NEET के बेसिस पर होता है। NEET एक एग्जाम होता है। अगर आप, आपका कोई भी जानने वाला या आपका कोई भी बच्चा एमबीबीएस की तरफ जाना चाहता है, अगर Doctor बनना चाहता है, तो उसके लिए एक परीक्षा देनी पड़ती है, एक एग्जाम देना पड़ता है जिसको कहा जाता है national entrance eligibility test, NEET, NEET कहा जाता है। उस पेपर को आप ट्वेल्थ के बाद दे सकते हैं। उस पेपर में जो सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं वो आपके ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स होते हैं, जिसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, ये तीन सब्जेक्ट आपके टेस्ट होते हैं। अगर आप NEET को क्लियर कर लेते हैं, अगर आप NEET में एक सरकारी सीट पा लेते हैं, तो आप Doctor बनने के काबिल बन जाते हैं। मतलब आपको वो एलिजिबिलिटी मिल जाती है कि अब आप Doctor की पढ़ाई पढ़ सकते हैं, अब आप एमबीबीएस में एडमिशन ले सकते हैं। तो वो एग्जाम काफी जरूरी होता है आपका NEET एग्जाम। मैंने भी दिया था NEET एग्जाम, उसके बाद आपको एमबीबीएस में एडमिशन मिलता है। तो ये होता है तरीका आपका Doctor बनने के लिए पहला टेस्ट। तो Doctor बनने के लिए आपको लगता होगा कि एक साल तैयारी करो और Doctor की तरफ आप चले जाओ, आप Medical college में एडमिशन ले लो। ऐसा नहीं है। Doctor बनने के लिए जो सब्जेक्ट्स होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, ये तीनों सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर के सिलेबस से ही ज्यादा डीप होते हैं। आपको इनको इतना डीप में पढ़ना होता है। अगर आपका चार एमसीक्यू होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, अगर आपका एक भी एमसीक्यू गलत होता है तो आपके पांच नंबर कटते हैं, ठीक है। मेरे उसमें से शायद बीस एमसीक्यू गलत हुए थे तो मेरे सौ नंबर कटे थे। अगर आपका एक एमसीक्यू ठीक होता है तो आपको चार नंबर मिलते हैं, अगर आपका एक एमसीक्यू गलत होता है तो पांच नंबर कटते हैं। तो ये पेपर मुश्किल इसलिए है क्योंकि इसमें गलत होने के चांस आपको कम रखने हैं। आपको या तो आता नहीं है कोई क्वेश्चन, आता है तो हंड्रेड परसेंट सही आता है, क्योंकि हर क्वेश्चन पे आप एक नंबर गवा दोगे। तो ये NEET एग्जाम की अहमियत कह लीजिए या फिर डिफिकल्टी लेवल कह लीजिए। ऐसे ही आपका एक आईआईटी एग्जाम होता है, आईआईटी जेई, जो कि आप इंजीनियरिंग के लिए देते हैं। मेरे पास दो ऑप्शंस थे टेंथ के बाद, या तो मैं मेडिकल की तरफ जाता या मैं इंजीनियरिंग की तरफ जाता, और एक बीच का रास्ता होता है कि मैं ह्यूमैनिटी ले लेता तो मैं आईएएस वगैरह की तरफ जाता। तो जो मेन आजकल फोकस होते हैं सब्जेक्ट्स जो इंडिया के अंदर देखा जाता है, वो ट्रेंड है आपका, या तो आप आईएएस बन रहे हो या आप इंजीनियर बन रहे हो या Doctor बन रहे हो। तो उस टाइम पे मेरे माइंड में था कि यार या तो इंजीनियर बनते हैं या Doctor बनते हैं। तो अब फिर मेन पॉइंट आया कि Doctor का ख्याल कहाँ से आया। तो मेरे जो दादाजी थे जिनकी अभी डेथ हुई है हाल ही में, तो वो चाहते थे बचपन से कि मैं Doctor बनूं, और मेरे मामा जी भी Doctor थे और मेरे दो कजिन्स भी Doctor हैं। तो वहां से एक इंस्पिरेशन मिली थी कि यार हाँ Doctor बनना है। और पापा वेटनरी Doctor थे, तो वहां से इंस्पिरेशन था कि यार मेरे को मेडिकल Doctor बन जाना है, पापा वेटनरी Doctor हैं। उस टाइम पे मेरे को वेटनरी काफी ज्यादा गिरा पड़ा सा लगता था, ठीक है। उस टाइम पे मेरे को लगता था यार वेटनरी क्या ही है Doctor, बट अब वेटनरी का सिनेरियो काफी ज्यादा चेंज हो गया है अब इंडिया के अंदर। तब आप निकल के देखेंगे तो वेटनरी डॉक्टर्स को इंटरनेशनली बुलाया जाता है, रिसर्च हो रही है वेटनरी के अंदर। तो वेटनरी का फील्ड भी आजकल काफी ज्यादा फैल रहा है। तो मैं अपनी स्टोरी पे वापस आता हूँ। तब मैं टेंथ में था, तब मैंने सोचा था कि मेरे को एमबीबीएस करना है। तो उसके लिए मेरे को सब्जेक्ट लेना था bio, bio, physics, chemistry, English. तो ये चार सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं इलेवन ट्वेल्थ में। तो उसके लिए मैं कोचिंग में गया था, क्योंकि NEET जैसी परीक्षा को देने के लिए आप अकेले अगर तैयारी करते हैं तो काफी ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि उसके अंदर जो बच्चे बैठते हैं वो छह से सात सात साल तैयारी करके बैठते हैं। वो बच्चे थर्ड फिफ्थ फिफ्थ क्लास से तैयारी करते हैं। आपका टक्कर उनके साथ है, अगर आप थोड़ा सा उनसे आगे नहीं रहेंगे तो आप पीछे छूट जाएंगे। तो बहुत जरूरी था कि कोचिंग करना। लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि बिना कोचिंग के NEET का एग्जाम नहीं निकलता। मेरे काफी फ्रेंड्स हैं जो Medical college में हैं, जो बिना कोचिंग के एडमिशन ले रखा है, जिन्होंने जिन्होंने बिना कोचिंग के NEET क्लियर किया है। तो फिर मैंने एडमिशन ले लिया दिल्ली में। तो मेरी इलेवेंथ क्लास चली थी दिल्ली में, फिर मैंने ट्वेल्थ किया। तो इलेवेंथ क्लास में मेरे को सब्जेक्ट्स काफी ज्यादा नहीं लगते थे कि यार बायो क्या है, फिजिक्स क्या है, केमिस्ट्री क्या है। तो धीरे धीरे मैं इन चीजों को अडेप्ट कर लिया कि ठीक है चलो यार पढ़ना है, Doctor बनना है तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो फर्स्ट इलेवेंथ हुआ, फिर ट्वेल्थ हुआ।
ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स आए थे। फिर जो सबसे बड़ी मुश्किल थी मेरे सामने वो ये थी कि मेरा NEET का पेपर था एक महीने बाद और मेरे बोर्ड्स के एग्जाम थे, मेरे इंटर के पेपर थे। अगर मैं इंटर के पेपर में अच्छा नहीं करता तो मेरे को NEET में भी नहीं बैठने दिया जाता। NEET के लिए क्वालिफिकेशन होती है, अगर आपके सिक्सटी फाइव या सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट अगर ट्वेल्थ में नहीं है, फिफ्टी फाइव परसेंट नहीं है, तो आप NEET के लिए बैठ नहीं सकते, आप एलिजिबल नहीं है NEET का पेपर देने के लिए। तो मेरे को बहुत डर लगता था क्योंकि मैंने सारी तैयारी जो थी NEET को ध्यान में रख के करी थी। अब आपके ट्वेल्थ के बोर्ड में आपको लिखना होता है पेपर में, अगर आप एमसीक्यू के हिसाब से पढ़कर गए हो तो आपसे पेपर में कुछ लिखा नहीं जाएगा, वो पूरा का पूरा सब्जेक्टिव पेपर होता है और आपका NEET पूरा का पूरा एमसीक्यू होता है, टिक टिक वाला होता है। तो वो सबसे ज्यादा मेरे को दिक्कत आई थी। लेकिन उस टाइम मैंने थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अप किया, थोड़ा सा मैंने आत्मविश्वास समेटा, पापा ने मेरी काफी ज्यादा हेल्प करी। फिर मैंने ट्वेल्थ के हिसाब से पढ़ा कि यार अब पंद्रह दिन बचे हैं, हम ट्वेल्थ का पढ़ लेते हैं। तो मेरे पेपर काफी अच्छे हुए थे उस टाइम पर। तो ट्वेल्थ में मेरी आई थी फिजिक्स में 92 आए थे मार्क्स मेरे, और इंग्लिश में 90 आए थे, बायो में 85 आए थे, केमिस्ट्री में 91, ऐसा मेरा स्कोर था ट्वेल्थ के बोर्ड में। तो ये ट्वेल्थ का बोर्ड निकल गया, ठीक है। उसके बाद जो था मेरा NEET का एग्जाम था, तो फर्स्ट अटेम्प्ट में मेरे 476 स्कोर हुए थे 720 में से, जो कि काफी अच्छी फिगर नहीं थी क्योंकि उसमें मेरा रिवीजन वगैरह नहीं हुआ था और भी काफी फैक्टर्स थे। उसके बाद मैंने सोचा कि यार एक ड्रॉप और लेते हैं। फिर पापा ने कहा कि दोबारा जाओ दिल्ली कोचिंग करने। तो उसको ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब होता है रिपीट करना। जैसे आप रिपीट ब्रीडिंग पढ़ने वाले हैं, रिपीट मतलब दोहराना चीज को। तो एक साल मैंने दोहराया, एक साल मैंने दोबारा तैयारी करी थी NEET के लिए। तो उस NEET के अंदर मेरे को दो साल का सिलेबस एक साल के अंदर पढ़ना था। लेकिन अच्छी बात ये थी कि वो कोचिंग के अंदर जो पढ़ा था वही चीजें मेरे को दोबारा पढ़नी थी। तो अब जितने भी टीचर्स पढ़ाते थे वो सब मेरे को पहले ही पता होता था, तो वो मेरे को दिक्कत नहीं होती थी समझने में कि क्या पढ़ाने वाले हैं, क्योंकि मैं उसका रिवीजन करके जाता था। तो एक बात हमेशा स्टूडेंट की लाइफ में याद रखना कि रिवीजन जो है आपको परफेक्ट बनाता है। जो चीज मैं रिवाइज करके क्लास में जाता था मेरे को टिप्स पे होती थी कि हाँ टीचर ये पढ़ाने वाला है, टीचर ये पढ़ाने वाला है। तो ऐसे ऐसे मेरा ड्रॉप ईयर निकला। और ड्रॉप ईयर में आपको पता है सबसे ज्यादा जो दिक्कत 2020 में, 2019-20 में देखने को मिली है वो थी कोविड लॉकडाउन। मेरे ड्रॉप ईयर में वो सब हुआ। तब NEET का एग्जाम पोस्टपोन होने की तैयारियां चल रही थी कि NEET पोस्टपोन होगा। अंदर से हमें भी लगता था यार पोस्टपोन हो जाए, अभी तैयारी नहीं हुई है। फिर वो ऐसा पोस्टपोन हुआ, फिर पता ही नहीं कि कब जाकर NEET होगा, एक महीना, दो महीना, तीन महीना। तो उस टाइम तक हमने पढ़ाई करनी छोड़ दी थी ऑलमोस्ट, क्योंकि कोचिंग वाले भी बस टेस्ट ले रहे थे, आपको टेस्ट ले रहे थे कि आप पढ़ते रहें। बट उस टाइम जो जैसे कंडीशंस थी उस टाइम में आप चीजों को रिटेन नहीं कर पाएंगे इतने लंबे टाइम तक और आप रिवाइज नहीं करेंगे। और I was not in a condition कि मैं सारी चीजें एक साथ रिवाइज कर लूँ, क्योंकि सैचुरेशन आ गया था एक टाइम पर। तो वही देखने को मिला। फिर एकदम से डेट आती है तेरह सितंबर, तेरह सितंबर थी NEET की डेट कि आपको तेरह दिन बाद पेपर है। ये डेट आई थी आपकी अगस्त में।
हाँ, कि आपका तेरह दिन बाद एग्जाम है, आपको जो है पेपर देना है NEET का। तो उन तेरह दिन में मैंने पूरा दो साल का सिलेबस रिवाइज करा जितना मेरे से हो पाया। तो पापा ने एक बात कही थी कि जितना आता है उतना पढ़ लो, तो वही मैंने किया, जितना मेरे को आता था अच्छे से वो मैंने रिवाइज कर लिया, जो कि काफी ज्यादा मेरी हेल्प हुई आगे। तब मैं NEET का पेपर देने का, मेरे को लगता था कि इतना मुश्किल आएगा पेपर, कितना मुश्किल आएगा, मैं डर रहा था, क्योंकि उस टाइम पे जो एजेंसी पेपर ले रही थी वो थी NTA, national testing agency, national testing agency paper ले रही थी उस टाइम पर। तो एनटीए तब पेपर ले रही थी, तो सबके दिमाग में ये था कि यार पेपर इस बार मुश्किल आएगा, पेपर इस बार आड़ा टेढ़ा आ जाएगा। मैं पेपर देने बैठा, काफी दुआएं हो रही थी घर से मेरे कि यार आज पेपर है लड़के का, आज पेपर देने गया है। मैं भी नमाज वमाज पढ़ के गया, चलो जाते हैं पेपर। तो हम सेंटर पे दो बजे पहुंचे थे। हमारा पेपर का सेंटर था गाजियाबाद के आसपास, हाँ गाजियाबाद ही था। तो गाजियाबाद मेरे को सेंटर मिल गया, हम पहुंचे वहां पर, काफी भीड़ थी, बच्चे अलग कॉन्फिडेंस में, बच्चे किताब लेके भी घूम रहे हैं और मैं अपना घूम रहा हूँ। मेरे को अलग ही डर लग रहा है, यार मेरी तैयारी तो हुई नहीं है कुछ, मैं तो किताब पढ़ ही नहीं रहा हूँ, मेरे तो कुछ छूट गया है। शक्लें देख रहा हूँ, काफी ज्यादा स्ट्रेस्ड फेस है, उन्हें देखकर और मेरा फेस स्ट्रेस्ड हो गया। फिर मेरे को भूख भी लग रही थी, फिर मैंने कहा यार खाना खा लिया तो नींद आ जाएगी। फिर मैंने जूस वगैरह पिया पेपर देने से पहले, और मेरे डॉक्यूमेंट्स मैं सारे साथ रखता हूँ, डॉक्यूमेंट्स, ये अच्छी बात है, डॉक्यूमेंट सारे साथ ले गया मैं। फिर मेरे को लाइन लगानी पड़ी वहां पर, वहां पे लाइन लगती है, आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराने कहते हैं कि आप ही SAAD khan हैं, तभी आपको पेपर देने दिया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट सबमिशन में मेरी लाइन लगी, वहां पे फिर दिक्कत आती है कि जो मेरे एक डॉक्यूमेंट था आधार कार्ड, उसमें मेरी डेट ऑफ बर्थ गलत थी। वो कभी मेरा बचपन में बना था, उसके बाद मैंने उसको सही नहीं कराया। तो उसने कहा कि कोई ऐसा डॉक्यूमेंट हो जो वेरीफाई कर दे। तो मैंने कहा मेरा पैन कार्ड दे लो, बोले पैन कार्ड नहीं चलेगा। तो उस टाइम पे उन्होंने कहा ट्वेल्थ की वो दिखाओ अपनी, ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड। मैंने कहा मार्कशीट, बोले मार्कशीट भी नहीं चलेगी क्योंकि ट्वेल्थ की मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ नहीं होती है। फिर किस्मत से उस दिन मेरे साथ मेरा एडमिट कार्ड था ट्वेल्थ का। फिर मैं वापस गया गाड़ी में, फिर मैंने एडमिट कार्ड लिया, फिर मैं वापस आया। उस टाइम पे मेरा स्ट्रेस लेवल और हाई हो गया था कि यार अब कैसा होगा, अभी तो डॉक्यूमेंट्स ही पूरे नहीं थे मेरे। फिर फाइनली सब कुछ फॉर्मेलिटी के बाद मुझे अंदर भेजा गया, मैं पेपर देने बैठा, काफी ज्यादा परेशान, स्ट्रेस मूड, रूम पूरा भरा हुआ था बच्चों से, और पेपर सामने रख दिया गया और वेट हो रहा था कि जल्दी से पेपर स्टार्ट हो। अब पेपर स्टार्ट हुआ, पहला पेपर क्वेश्चन पढ़ा तो पहला क्वेश्चन हमें आसान लगा काफी, दूसरा लगा यार दूसरा भी आसान है, तीसरा लगा तीसरा भी, नौ दस क्वेश्चन हमें इतने आसान लगे, जल्दी जल्दी हम उठा दिए। फिर हमें लगा यार इतना आसान पेपर कैसे आ गया। फिर हमने कहा यार गलत तो नहीं कर रहे कहीं। फिर मैं पीछे गया वापस, मैं सारे क्वेश्चन को एक बार देख रहा हूँ कि यार इतना आसान कैसे आ गया ये पेपर। सारे क्वेश्चन मैंने देखे देखे देखे, फिर मैंने कहा ठीक है पेपर मेरे लिए आसान है। मैंने कहा मेरी तैयारी सबसे अच्छी है, मैं ही टॉप मारूंगा, Aiims मिल जाएगा मेरे को। तो ये मेरा परसेप्शन बन गया था एग्जाम के टाइम पर। तो उस पॉइंट पे मैं ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था, जो कि काफी ज्यादा फैक्टर रहा कि मेरे बीस नंबर कम से कम बीस तीस नंबर चलेगा इस चक्कर में। तो मैंने जल्दी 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 फटाफट फटाफट आधा क्वेश्चन पढ़ा और टिक कर दिया, आधा क्वेश्चन पढ़ा टिक कर दिए।
फिर मेरा अलग ही कॉन्फिडेंस था कि पेपर खत्म हो गया और मैं पेपर भी पंद्रह मिनट पहले कंप्लीट करके बैठ गया था। फिर मैं सेंटर से बाहर आया और मैं ऐसे देख रहा था शक्ल सबकी कि यार मेरा पेपर ही सबसे अच्छा हुआ है, ये क्या ही करके आए होंगे, मैं तो Aiims वेम्स निकालूंगा आज। फिर सुनने में आया कि यार आज का पेपर था ही आसान, जो कह रहा है अभी पेपर आसान था, पेपर आसान था। मैंने कहा अच्छा पेपर ही आसान होगा। मैं कहा चल मेरा तो चल हो गया सरकारी कॉलेज, Aiims मिल जाएगा। लोग कहते, सब कह रहे हैं यार कि यार इस बार कट ऑफ ऊपर जाएगी। तो मैंने पापा को आके बताया, पापा साढ़े छह सौ आ जाएंगे नंबर। तो पापा कह रहे अच्छा साढ़े छह सौ आ जाएंगे, ठीक है चलो साढ़े छह सौ आ गए तो मजे ही आ गया आज तो। तो काफी ज्यादा एक वो होती है ना खुशी की लहर दौड़ गई कि ठीक है साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ। वो सब सुनने में आ रहा था, फोन पे सब बताया जा रहा था कि साढ़े छह सौ आएंगे। फिर मैं गाड़ी में हम जा रहे थे दिल्ली से वापस, गाजियाबाद से वापस जा रहे थे, तो रास्ते में आते आते मैंने नंबर देखे तो बीस नंबर कम हो गए मेरे, छह सौ तीस हो गए। थोड़ा सा मायूसी आई कि यार ती, तीस नंबर कम, फिर भी मेरे को लग रहा था छह सौ तीस पे सिलेक्शन हो जाएगा, गवर्नमेंट सीट मिल जाएगी। फिर हम थोड़ा और आगे बढ़े, हापुड़ तक पहुंचे, वहां पे हमने जोड़े तो दस नंबर और कम हो गए, छह सौ बीस रह गए। उसके बाद लगा यार कोई बात नहीं, लास्ट टाइम तो छह सौ पे हो गया था, अभी तो छह सौ बीस ही है। फिर रात को आती है एल एन की आंसर की, एल एन और टारगेट के आंसर की। मैंने नंबर मिलाए, मेरे बैठे थे छह सौ तीन नंबर, वो फाइनल नंबर बैठे थे मेरे जोड़कर। तो मेरे को लग रहा था कि देखो यार मिल जाना चाहिए क्योंकि लास्ट टाइम छह सौ पे मिला था, तो उस हिसाब से पेपर मिल जाना चाहिए। तो वो था कि एक स्टिग्मा था कि छह सौ पचास से छह सौ तीन का सफर आप सोच लीजिए कितने ज्यादा माइंड के अंदर चला होगा कि इतने कम कैसे हो गए। फिर मैंने उसको एनालाइज किया पेपर को, तो दिक्कत ये आई थी जितने क्वेश्चन आसान थे उनको मैंने ओवर कॉन्फिडेंट में गलत कर दिया था, और जो मेरे को आते थे उनका तो गलत होना ही नहीं था। बाद में रियलाइज हुआ कि यार ये क्वेश्चन तो गलत होने ही नहीं थे, कैसे गलत हो गए। तो वो मेरा ओवर कॉन्फिडेंट का फैक्टर वो हर इंसान की लाइफ में प्ले करता है कि अगर आप कॉन्फिडेंट हैं तो कॉन्फिडेंट तक ही रहिए, उसको आप अच्छे से प्ले करिए उस लीग को। ओवर कॉन्फिडेंट मत होना कभी भी किसी भी पेपर को देखकर, या किसी भी आप स्पोर्ट्स में हैं कहीं भी हैं तो ओवर कॉन्फिडेंट मत होना। फिर अब मेरा रिजल्ट आया तो रिजल्ट में जो है ओ एम आर में मेरे गलत हो गए दो, तो फाइनल मेरी फिगर बैठी थी five ninety four, five ninety four आए थे फाइनली मार्क्स, साढ़े छह सौ से फाइव नाइन्टी फोर। तो उस स्टेट में मैं था, ठीक है। उस टाइम पे फिर मेरे को KMC Manipal मिला। फिर मैंने अपना स्टार्ट किया लाइफ, क्योंकि कॉलेज लाइफ थी। कॉलेज लाइफ के बारे में कभी मैं फिर बताऊंगा आपको, तो आज मैं यहीं अपनी बात को विश्राम लगाऊंगा, विराम लगाऊंगा, ठीक है। तो अब सर आएंगे।